गंभीर आर्थिक संकट से घिरे श्री लंका में राष्ट्रपति भवन के बाहर डटे प्रदर्शनकारियों को वहां की सेना ने आधी रात को खदेड़ दिया। एक रोज पहले ही रानिल विक्रमसिंघे को वहां का नया राष्ट्रपति चुना गया है, लेकिन उनके राष्ट्रपति बनने के बाद सरकार विरोधी प्रदर्शन कम होने के बजाय और तेज हो गए, जिसे देखते हुए नए राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे के आदेश पर प्रदर्शनकारियों पर सख्ती बरतनी शुरू कर दी गई। असल में श्री लंका में प्रदर्शन कर रहे लोगों ने रानिल विक्रमसिंघे को नया राष्ट्रपति मानने से ही इनकार कर दिया। उनका आरोप है कि विक्रमसिंघे भी देश के आर्थिक और राजनीतिक संकट के लिए जिम्मेदार हैं और इसी वजह से जब विक्रमसिंघे ने राष्ट्रपति पद की शपथ ली तो वहां एक बार फिर बवाल शुरू हो गया। हालात बिगड़े तो राष्ट्रपति भवन और उसके आसपास के इलाके में मौजूद प्रदर्शनकारियों को खदेड़ने के लिए आधी रात को सेना एक्शन में आ गई।
श्री लंका में आर्थिक संकट के बीच रात के 2 बजे की तस्वीरें मैं आपको दिखा रही हूँ। श्रीलंकन आर्मी जो है वो किस तरीके से सड़कों पर तैनात हो गई है।
मामले की गंभीरता को देखते हुए सड़कों पर टैंकों को भी उतार दिया गया। प्रदर्शनकारियों को आगे बढ़ने से रोकने के लिए सड़क पर बैरिकेड लगा दिए गए और चप्पे चप्पे पर बड़ी संख्या में सेना के जवानों को तैनात कर दिया गया। इसके बाद सेना ने प्रदर्शनकारियों को वहां से जबरन हटाना शुरू किया, लेकिन जैसे ही प्रदर्शनकारियों पर सेना ने सख्ती दिखानी शुरू की वो भड़क गए और सड़क पर लगे बैरिकेड के पास खड़े होकर हंगामा करने लगे। हालात बिगड़ते देख वहां मौजूद सेना के जवानों ने मोर्चा संभाल लिया। सड़क पर विरोध कर रहे लोगों को दौड़ा दौड़ा कर पकड़ा गया और फिर उन्हें वहां से जबरन हटा दिया गया। वहां से आई एक तस्वीर में प्रदर्शन में शामिल एक महिला रोते हुए सेना की इस कार्रवाई का वीडियो बनाती दिखाई दी।
අපේ රට වෙනුවෙන්, අපේ දරුවෝ වෙනුවෙන් මේ හොර පාලකයෝ එලවන්නයි අපි එළියට.
इस कार्रवाई के दौरान सेना के जवानों ने राष्ट्रपति भवन के बाहर बने प्रदर्शनकारियों के तंबुओं को भी उखाड़ दिया, जिसके बाद सड़क के किनारे प्रदर्शनकारियों का सामान बिखरा नजर आया। बताया गया कि इस कार्रवाई में कई लोग घायल हो गए, जबकि कुछ लोगों को गिरफ्तार भी कर लिया गया।